नमस्कार, मैं हूँ डॉक्टर प्रियंका सोनी और आप देख रहे हैं TV20 NEWS. आप लॉकडाउन का पालन करें, अपने घरों में रहें, प्रशासन के निर्देशों का पालन करें। अब एक नज़र आज की खबरों की तरफ।
जनपद के विभिन्न क्षेत्रों से डोर टू डोर सर्वे कराए जाने के बाद जांच के लिए भेजी गई रिपोर्ट के बारे में बताते हुए जिलाधिकारी ने कहा कि जनपद में एक हज़ार पचासी सैंपल किए गए हैं, जिसमें से नौ सौ अट्ठानवे की रिपोर्ट आ गई है, नौ सौ नब्बे निगेटिव है, आठ पॉजिटिव जो रिपोर्ट थी उसमें से चार डिस्चार्ज हो गए हैं, चार में से दो का थर्ड सैंपल प्रतीक्षित है प्रतीक्षित है और एक का सेकेंड सैंपल प्रतीक्षित है, जिसका जल्दी आने की संभावना है। कल बावन सैंपल लिए गए थे, जिसमें से अभी तक चकसिकठी के अलावा जनपद के किसी भी क्षेत्र से कोई भी कोरोना संक्रमित व्यक्ति नहीं पाया गया है। आगे क्या कुछ कहा जिलाधिकारी ने, आइए सुनवाते हैं।
में एक हज़ार पचासी सैंपल किए गए हैं, जिसमें से नौ सौ अट्ठानवे की रिपोर्ट आ गई है, नौ सौ नब्बे रिपोर्ट नेगेटिव है, आठ एज यूजुअल जो रिपोर्ट पॉजिटिव थी उसमें से चार डिस्चार्ज हो गए हैं, चार में से दो का थर्ड सैंपल और एक का सेकंड सैंपल प्रतीक्षित है, जिसकी आज देर शाम तक आने की संभावना है। कल बावन सैंपल लिए गए थे। ये भी बताना है कि जो हमने विशिष्ट मानकों के आधार पर स्पेशल अटेंशन जोन बनाकर जनपद के विभिन्न हिस्सों का डोर टू डोर सर्वे कराने के बाद उसमें फोकस रूप से खांसी, बुखार, श्वास के बीमार लोगों का सैंपलिंग कराया था। उसमें चकसिकठी के अलावा अब तक किसी भी नगर पंचायत, किसी भी नगर पालिका और किसी भी ग्रामीण क्षेत्र में सौभाग्य से किसी का भी संक्रमण पॉजिटिव नहीं पाया गया है। फिर भी लोगों से अपील है कि सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करें और कोई भी मजदूर अगर पैदल आपके यहाँ आ जा रहा है तो उसको तत्काल अपने एसडीएम को, एमओआईसी को सूचित करें ताकि उसका स्वास्थ्य परीक्षण होके फर्दर आवश्यक कार्रवाई की जा सके। छिपाएं ना उसको। और जो लोग बाहर से भी आ रहे हैं उनको यद्यपि स्वास्थ्य परीक्षण के आधार पर हम लोग रोडवेज से घर भिजवाएंगे या क्वारंटीन करेंगे जैसा आवश्यक होगा, लेकिन जो लोग अगर घर भी जाते हैं, चाहे वो कोटा के बच्चे हों, चाहे इलाहाबाद के बच्चे हों, चाहे वो अलीगढ़, नोएडा, दिल्ली के बच्चे आएंगे या कोई प्रवासी मजदूर आएगा, आप उसको अगर घर भी जाता है तो उसको एक अलग रहने की व्यवस्था, अलग होम क्वारंटाइन जरूर करें ताकि उसका भी स्वास्थ्य ठीक रहे और किसी प्रकार के अगर संक्रमण की संभावना को नकारा जा सके और किसी में हल्का भी कोई लक्षण आए <clears throat> तो छिपाने की बजाय तत्काल अवगत कराएं, जिससे उसको भी नुकसान ना हो, जनपद को।